जय हिंद। आज के वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा बिहारी लाल जी का जीवन परिचय कैसे लिखें। ये आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड एंड वन परसेंट आएगा ही आएगा। सबसे पहले इसको प्रूफ दिखा दूं, ये आपके बोर्ड एग्जाम में कितनी बार पूछा गया है। देख लीजिए, यहाँ पर class 10th का हिंदी का पेपर है 801 और ए बी यहाँ पर इसका सेट नंबर है। और देख लीजिए यहाँ पर प्रश्न नंबर पाँचवा पूछा जाता है और ये खावाला है। यहाँ पर देख लीजिए बिहारी लाल लिखा हुआ है। उसके बाद में यहाँ पर देख लीजिए 801 और ये ए जी सेट नंबर है। और यहाँ पर भी ये देखो बिहारी लाल, मतलब ये आपके बोर्ड एग्जाम में हर साल पूछा ही पूछा जाएगा। बताऊंगा कैसे आपको लिखना है, एकदम शॉर्ट ट्रिक से बताऊंगा। और जो इसका पीडीएफ नोट चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है टेलीग्राम का, वहाँ से ज्वाइन करिए और इसको आसानी से आप लोग याद कर लेना। और एकदम सिंपल से बताऊंगा, एकदम शॉर्ट तरीके से। तो चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखो जीवन परिचय आपको हेडिंग डालना है, आपको बोर्ड एग्जाम में काले और नीले ही पेन का ओनली यूज करना है। उसके बाद में कैसे लिखना है, बिहारी लाल जी का जन्म सन 1603 ईस्वी के लगभग ग्वालियर के निकट बसुआ गोविंदपुर गांव में हुआ था। मतलब बिहारी लाल जी का जन्म। उसके बाद में काले पेन से आपको लिखना है सन 1603 ईस्वी में के लगभग ग्वालियर के निकट। उसके बाद में यहाँ पर ग्वालियर के निकट, फिर उसके बाद में बसुआ गोविंदपुर, इसको भी आपको काले पेन से लिखना है। उसके बाद में गांव में हुआ था, इतना याद हो गया। उसके बाद में आगे कैसे लिखना, इनके पिता का नाम केशव राय था। जो इनके पिता का नाम था केशव राय था। इन्हें मथुरा का चौबे ब्राह्मण माना जाता था। जो ये बिहारी लाल थे इनका, इनको जो मथुरा के चौबे ब्राह्मण माना जाता था, इन्हें मथुरा का चौबे ब्राह्मण माना जाता था। उसके बाद में इन्हें स्वामी नरहरि दास से संस्कृत, प्राकृत आदि का अध्ययन ग्रहण किया या अध्ययन किया। जो इन्होंने देखो स्वामी जो नरहरि दास थे उनसे ये क्या किया, संस्कृत और प्राकृत, मतलब संस्कृत से और जैसे हिंदी, उर्दू, अंग्रेजी, ये सभी का गहन अध्ययन किया। फिर उसके बाद में इन्होंने युवा अवस्था में अपनी ससुराल मथुरा में बिताई। जब इनकी युवा अवस्था थी, जैसे ये 25 से 21 से और 25-30 साल के होंगे, तब ये क्या अपनी ससुराल में ये अपनी ज़िंदगी बिताई। उसके बाद में आगे लिखना, मुगल बादशाह शाहजहां के निमंत्रण पर ये आगरा चले गए और उसके बाद जयपुर के राजा जयसिंह के दरबारी कवि हो गए। पहले देखो ये मुगल बादशाह शाहजहां के निमंत्रण में ये बुलाए गए, उसके बाद में वहाँ चले गए, उसके बाद में उसके बाद ये जयपुर के राजा जयसिंह के दरबारी कवि हो गए। वहाँ पहले मुगल बादशाह शाहजहां के निमंत्रण में गए थे, उसके बाद में उसी में जयपुर के राजा क्या किया, ये वहाँ के ये कवि दरबारी कवि हो गए। उसके बाद में राजा जयसिंह अपनी नवविवाहित पत्नी के प्रेम जाल में फंसकर जब राजकार्य को चौपट कर बैठे थे तब बिहारी ने राजा को एक दोहा लिखकर भेजा। और आपको ये दोहा जरूरी लिखना, अभी बताऊंगा कौन सा दोहा है। जो आप लोग ये दोहा नहीं लिखते हो तो नंबर आपको नहीं मिलेंगे। तो यहाँ पर फिर से देख लेते हैं, राजा जयसिंह अपनी नवविवाहित पत्नी के प्रेम जाल में फंसकर जब राज कार्य को चौपट कर बैठे तब बिहारी ने राजा को एक दोहा लिखकर भेजा। ये दोहा कौन सा था यहाँ पर देखो, ये आपको जरूरी लिखना है और इसको काले पेन से लिखना है, जिससे जो राइटिंग होगी वो अट्रैक्टिव दिखेगी। कैसे लिखना है यहाँ पर, नहीं पराग नहीं मधुर मध नहीं विकास इही काल, अली कली ही सौ बंधो आगे कौन हवाल। ये जब राजा मतलब जब ये बिहारी ने ये राजा जयसिंह को दोहा लिखकर भेजा तब उन्होंने क्या किया, इस दोहे को पढ़कर राजा की आंखें खुल गईं और वे पुनः अपना राजकाज संभालने लगे। देखो, नहीं पराग नहीं मधुर मद नहीं विकास इहकाल, अली कली ही सो बंधे आगे कौन हवाल। इस दोहे को सुनकर या पढ़कर राजा की आंखें खुल गईं और वे पुनः अपना राजकाज संभालने लगे। उसके बाद में आगे कैसे लिखना है, राजा जयसिंह की प्रेरणा पाकर बिहारी सुंदर सुंदर दोहों की रचना करते थे और प्रत्येक दोहों पर एक स्वर्ण मुद्रा प्राप्त करते थे। उसके बाद में आगे कैसे लिखना, सात सौ तेईस दोहों की सतसई सन सोलह सौ बासठ ईस्वी में समाप्त हुई मानी जाती है। ये जो बिहारी लाल के दोहे थे ओनली केवल सात सौ तेईस ही दोहे थे और उनकी एकमात्र ही रचना बिहारी सतसई ही है। तो आपको यही ध्यान रखना है, इनको रचना में भी आपको बताऊंगा कैसे लिखना है। सोलह सौ बासठ ईस्वी में समाप्त हुई मानी जाती थी। उसके बाद में कैसे लिखना, सन सोलह सौ तिरसठ ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई। ऐसे आपको इनका जीवन परिचय लिखना है और बहुत सिंपल सा है, एकदम शॉर्ट ट्रिक में बताया है, तो इसको जरूरी तैयार करके जाना। उसके बाद में अब रचनाएं में कैसे आपको लिखना है, इनकी पहली हेडिंग डालना है यहाँ पर रचनाएं। फिर कैसे लिखना, बिहारी की एकमात्र रचना बिहारी सतसई है जिसमें सात सौ तेईस दोहे हैं। बस यही इनकी एकमात्र रचना है जिसमें सात सौ तेईस दोहे हैं। बस इसी प्रकार से रचना में हेडिंग डालकर आपको लिखना है और ये आपके पाँच नंबर कंप्लीट हो जाएंगे। अब दो हज़ार तेईस में ये पाँच नंबर का पूछा जाएगा जीवन परिचय, तो इसको जरूरी तैयार करके जाना। और जो चैनल पर नया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में।